जबलपूर में कुरोना संक्रमन के मामले को देखती हुवी जिला प्रसासन के साथ रेलवे भी आब कदम ताल मिलाते हुवी तयारियों में जुटा हुआ इसी कड़ी में रेलवे दुआरा तयार किये गए आईसोलेशन कोच का निडिक्षन आज जबलपूर कलेक्टर दुआरा किया गए है वही निडिक्षन के दोरान कलेक्टर ने कोच के अंदर रेलवे दुआरा उपलब्द कराई गई विवस्ताओ का जायज़ा लिया और लगवग प्रतिय कोच के अंदर 14 संक्रमित मरीजों का इलाज किया जा सकेगा लेकिन जबलपूर की स्तती को देखते हुए कलेक्टर कर्मवी शर्मा ने रेलवे की अधिकारियों से मांग की है वह आईसोलेशन स्पेशल कोच के जरिये कम से कम 302 तयार रखे ताकि आवशक्ता पढ़ने पर ततकाल उसका उप्योग किया जा सके मही कलेक्टर कर्मवी शर्मा के अनुसार जिले में आईसोलेशन कोच के अलावा भी ग्रामिन शेत्र और शेहरी शेत्रों में कोविट केर सेंटर तयार किये जा रहे हैं युद्ध इस तर पर कोरोना से लणने के लिए जिलप्रसासन पुरी तरह से तयार है और मरीजो को स्वासई सुविदा उपलब्द कराए जा रही है जबलपूर से वाजीत खान की रिपोर्ट प्राइवेट और सरकारी अस्वाताल में बढ़ाए थे उसके बाद फिर हमने अलग-अलग एजनसी को से टच करना शुरू किया जैसे हमने आर्मी के साथ में टायप करके यह 100 बेट का कोविट के सेंटर एक इस्थापित किया है जो कि यह सेंट्रमीटिक और माल सेंट्रमीटिक लोगों को बीना अक्सिजन वाले जो लोगों है उन लोगों के लिए तयार किया था इसी करम में आज हमने रेलवे से भी निक्वेस्स किया था कि वह भी अपने 500-300 तक भी बढ़ाया जा सकता है तो फिलाल 80 बेट्स पयार है और यह जो बैट्स हैं वह भी ऑक्सिजन रहित बैट्स हैं जो एस इंट्रमीटिक हैं माल सेंट्रमीटिक लोग है और जिनको ऑक्सिजन की रिक्वार्मेंट नहीं है उन लोगों को यह चत्के नीचे वह भी लोगों के लिए वो बैड है और उसको oxygen concentrator की हम लोगों ने जो है और प्लेस की हैं जैसे oxygen concentrator आएंगे जहां जरूत पड़ेगी महां oxygen concentrator लगाए जा सकते हैं चाहे वो यहां हो चाहे महरोटाल में हो चाहे हमारे चैनल में बने रहने के लिए हमारे चैनल को like share और subscribe करना न भूले